सर्दियों में gur ki chai पीना सभी को पसंद होता है, लेकिन कई बार बनाना नहीं आता है, इसकी वजह से हमारी चाय फट जाती है। आज मैं आप लोगों को gur ki chai बनाने की एक न्यू ट्रिक बताऊंगी, जिसकी वजह से आपकी चाय बिल्कुल भी नहीं फटेगी। गुड़ चाहे कोई सा भी हो, केमिकल वाला हो, बगैर केमिकल वाला हो, जैसा भी गुड़ आपके घर में है आप उस गुड़ से ये चाय बनाएं, हंड्रेड परसेंट गारंटी है आपकी चाय बिल्कुल नहीं फटेगी। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा हमारी वीडियो में। तो बनाते हैं। इसके लिए हमारे को चाहिए, मैंने क्योंकि एक कप चाय बना रही हूँ इसलिए मुझे मैंने एक कप पानी ले लिया है और एक कप दूध ले लिया है, क्योंकि काफ़ी पतला दूध है, गाय का दूध है, तो मैंने एक कप लिया है। आप दूध कम कर सकते हो, आप दूध कम करना है तो पानी बढ़ा दें, यानी कि यदि आपको एक कप चाय बनानी है तो दूध और पानी दोनों मिला के दो कप होना ज़रूरी है, तभी आपकी चाय टेस्टी बनेगी। इसके अलावा मैंने कुछ हर्ब्स लिए हैं, इलायची है और काली मिर्च और अदरक मैंने कूट लिया है, और यह है गुड़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने ले लिया है। एक पैन की ज़रूरत तो होगी और गैस की ज़रूरत भी होगी, क्योंकि चाय बना रहे हैं। तो हम सबसे पहले पैन में अपना जो पानी है इसको डालेंगे और इसके बॉईल होने का इंतज़ार करते हैं। जब इसमें बॉईल आएगा तो बाकी के हर्ब्स भी हम इसमें डालेंगे। तो बॉईल आ चुका है। अब हम अपने इलायची, अदरक और काली मिर्च तीनों को इसमें डाल देते हैं। इसमें फिर से इसको थोड़ा पकाते हैं और डालेंगे हमारी चाय पत्ती। नॉर्मली मैं एक टीस्पून डालती हूँ एक कप चाय के लिए। यहाँ पर मैं क्योंकि चाय को थोड़ा कड़क बना रही हूँ तो मैं डेढ़ टीस्पून डाल रही हूँ चाय पत्ती, क्योंकि दूध भी मैंने अधिक लिया है इसलिए मैं डेढ़ टीस्पून चाय पत्ती और गुड़ डाल दे रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप गुड़ को भी थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो, फिर आपको कम मीठा पसंद है तो कम, अधिक तो अधिक डाल सकते हो गुड़ को भी। बस अब हम इसको गुड़ डालने के बाद हम इस चाय को पकाएंगे और जब तक हमारा गुड़ मेल्ट नहीं हो जाता तब तक हमने पकाना है इसको। यदि आपका गुड़ जो है आपने बड़े पीसेस में कट किया है तो देर में मेल्ट होगा, इसलिए आप ऐसा करें कि क्योंकि मैंने भी बड़े पीसेस में कट किया है तो आप चम्मच से इसको दबा के, क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है गर्म पानी में यदि हम गुड़ डालते हैं तो चम्मच से आसानी से वो दब जाता है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। और ये आप ये कर दिया है आपने तो आप, क्योंकि हमने दूध भी लिया था एक कप, तो दूध भी मैंने साइड में बॉईल होने को रख दिया था, दूध भी हमारा आधा रह गया है। और जो ये चाय है ये भी गर्म होने के बाद जो एवोपरेट हो जाती है हमारी चीज़ें, भाप में उड़ जाती हैं, तो उसकी वजह से दोनों आधे आधे हो गए हैं। तो अब हमने गैस बंद कर देनी है और अपनी चाय बनाना शुरू कर देना है। एक कप में छान लेंगे हम अपनी इस चाय को।
क्योंकि कप नीचे से संकरा है, ऊपर से चौड़ा है, इसलिए आपको अधिक दिख रही होगी। ये लगभग आधी चाय हमारी रह गई है, जितना हमारा पानी था उसका आधा। और दूध की थिकनेस आप देख रहे होंगे, दूध भी आधा रह गया है। तो अब हमने ऊपर से इसमें दूध छान देना है। दूध क्योंकि अलग से हमने गर्म किया था तो और गर्म भी नहीं और काफ़ी देर तक पकाया भी था, इसकी वजह से जो है ये काफ़ी थिक हो गया है। और ऊपर से हम इस तरह से दूध डालते हैं तो इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है और हेल्थ के लिए भी हमारी अच्छी है गर्म गर्मा गर्म चाय, क्योंकि ठंड का मौसम है इस समय तो गुड़ गर्म तासीर का होता है। गुड़ वाली चाय हमारे लिए चीनी की अपेक्षा गुड़ वाली चाय ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। आप इस तरीके से गुड़ वाली चाय बनाएं, अपना फीडबैक ज़रूर दें, आप बनाएं और हमको बताएं कि आपकी चाय कैसी बनी। यदि आपको हमारा वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और उनके साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.